Storyjam में आपका स्वागत है। यहाँ सुनेंगे कुछ Kahaniyan नई, कुछ पुरानी, कुछ अपनी, कुछ बेगानी। आज मैं पढ़ रही हूँ नामी एक्टर Prithviraj Kapoor का लिखा एक संस्मरण, जिसमें वो महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी Nirala से अपनी पहली मुलाकात का विवरण देते हैं और साथ ही खींचते हैं एक ऐसे समय का चित्र जो शायद आज हमारे लिए सोच पाना भी असंभव सा है। सेलिब्रिटी शान और नखरों से मीलों दूर। ये वो वक्त है जब कलाकार, कवि, शायर, साहित्यकार एक दूसरे का आदर करते थे, एक दूसरे का मान रखते थे, एक दूसरे से कुछ सीख पाने को अपना सौभाग्य मानते थे। कला गला काट कंपटीशन और mediocrity की आहुति अभी नहीं चढ़ी थी। तो आइए सुनते हैं। Kuan Pyase Ke Paas Aaya. दरियागंज की एक छोटी सी गली में एक छोटे से मकान की एक छोटी सी बैठक के छोटे से दरवाजे में घुसते ही एक छोटी सी चारपाई पर एक विशाल मूर्ति को बैठे देखा। मैं मंत्रमुग्ध कुछ झुका झुका सा बस खड़ा खड़ा सा ही रह गया। मूर्ति की पीठ मेरी ओर थी। शरद जी जो मुझे वहां लिवा ले गए थे लपक कर आगे बढ़े, मूर्ति के सामने की और जा प्रणाम कर बोले, पृथ्वीराज आए हैं। मूर्ति ने एक उचटती हुई निगाह अपने विशाल कंधों पर से मुझ पर डाली, जैसे कौंधा पहाड़ पर से लपके और फिर गायब हो जाए। शरद की ओर देखते हुए एक गंभीर आवाज ने कहा, इन्हें पहले कहीं देखा है। शरद मेरी ओर देखने लगे। उसकी आंखें कह रही थी कि आप तो कहते थे कि ये पहली ही मुलाकात होगी, क्या रहस्य है? मैं स्वयं विचारमग्न हो गया कि वह वृषभ स्कंध तेजी से घूमे और दो बड़ी बड़ी आंखें मेरे चेहरे पर रुक गईं, जैसे रात के अंधियारे में किसी पहाड़ी रास्ते पर चलते चलते एक मोड़ पर अचानक कोई मोटर गाड़ी प्रकट हो और अपनी बड़ी बत्तियां आपके मुंह पर गाड़ दे। हाँ, बस फर्क था तो इतना कि उस रोशनी की उष्णता जला दे और चमक आंखों को चुंधिया दे, किंतु इन आंखों के तेज में चंद्रमा की शीतलता थी, जिससे मेरी आंखें चौंधियाई नहीं वरन कमल की भांति खिल उठी। मैं मंत्रमुग्ध बड़ी बड़ी आंखों को निहारता रहा और उनके पास से ही आ रही गंभीर और मीठी आवाज़ का रसपान करता रहा, जो कह रही थी, जी हाँ, मैं आपसे पहले ही मिल चुका हूँ, मुझे खूब याद है, अच्छी तरह याद है, सन 1934 लखनऊ।
सन 1934 लखनऊ। मैं तो पहली बार जब लखनऊ गया तो वो था अपने theatre के साथ सन 48 में। ये चौंतीस कह रहे हैं, इन्हें भ्रम हुआ है। मैं इधर ये सोच ही रहा था कि उधर वो आवाज़ बराबर कहे जा रही थी हाँ हाँ सन चौंतीस सन चौंतीस लखनऊ। मुझे कल ही की तरह याद है, सन चौंतीस लखनऊ। सीताराम, राम राम। कहते कहते वो भव्य मूर्ति लपकी, हवन कुंड की ज्वाला की भांति यूँ लपलपाती हुई जैसे किसी पंजाबी कवि ने कहा है, सुल्फे दी लात परंगी। और उस ज्योति ने मेरे अंधियारों को अपने आलिंगन में ले लिया और यूँ जान पड़ा कि ऋषि वाल्मीकि राम राम का मंत्र उच्चारण कर रहे हों। शरद और साथ गए सब सज्जन चकित हो इस दृश्य को देख रहे थे। मैंने कहा, कवि सत्य कहते हैं। सन चौंतीस में श्री देवकी कुमार बोस कृत सीता फ़िल्म में मैंने राम की भूमिका की थी। कवि ने उसे लखनऊ में देखा था। यही थी मेरे अंधियारों की उस ज्योति से पहली भेंट, पहली मुलाकात, जिसमें से मुलाकातों का तांता चल निकला। फिर तो जब जब मैं Allahabad Theatre के साथ गया, साथियों को साथ ले ये प्यासा अपनी प्यास बुझाने कुएँ के पास जाता ही जाता। पर एक बार यूँ भी हुआ कि स्वयं कुआँ प्यासे के पास आया। ये सन पचपन की बात है। मैं theatre के साथ गया और हम कृष्णा सिनेमा के हॉल में theatre कर रहे थे। दीवार, पठान, आहुति, गद्दार, कलाकार और पैसा। प्रयाग के कविजन जब जब मैं प्रयाग गया, बड़े प्यार से अपने चरणों में जगह देते। पंत जी, महादेवी जी, डॉक्टर राम कुमार वर्मा, फिराक गोरखपुरी और बच्चन जी ने बार बार मेरी झोली रत्नों से भर भर दी। Theatre की छत पर बैठे हैं, खेल हो चुका है, भोजन आदि से निवृत्त हो सब कलाकार साथी जुटे हुए हैं। नींद जो खेल खत्म होते ही झपट अपनी लपट में ले लेती है, आज कोसों दूर है। रोशनियाँ गुल हैं, तारों की छाओं में, मंद मंद स्वरों में बच्चन कविता पर कविता सुनाए जा रहे हैं कि वहीं भोर हो गई और खेल से पहले फिराक जी के साथ वो महफिल जमी की सुरूर अभी तक कायम है। और त्रिवेणी स्नान और Nirala दर्शन, ये तो एक लड़ी में गुथे हुए पुण्य कर्म मेरे सौभाग्य ही बन गए थे। उधर इंफॉर्मेशन विभाग के सज्जनों को ज्यों ही पता मिलता कि Nirala के दर्शन को जा रहा हूँ, अपना ताम झाम लेकर उपस्थित हो जाते। शरद जी तो साथ ही होते, डॉक्टर राम कुमार जी वर्मा और फिराक साहब का भी वहीं साथ रहा। ये महानुभाव अपनी अपनी रचनाओं का पाठ करते और फिर Nirala जी बाँध तोड़ती हुई नदी की भांति बह निकलते और इंफॉर्मेशन विभाग के साथ ही उस उमड़ते ज्वार को टेप रिकॉर्डों में भर भर लेते। ये लोग कहा करते, तुम्हारे आने से ये अवसर जुटता है, नहीं तो कभी माने नहीं मानते और यूँ कविता पाठ नहीं करते। मैं सोचता, कोई पुराने जन्म का ही संबंध होगा, नहीं तो कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगुआ तेली। इस जन्म का तो कवि समाज से मेरा यही एक नाता है कि बदाऊं कवि पद पद्म परागा।
और उस पराग को मस्तक पर लेने के लिए वो पराग मैला ना हो जाए, मुझे अपने मस्तक को सौ सौ बार पोंछ पोंछ कर स्वच्छ करना होगा। हाँ, उसी बार की बात है कि Kuan Pyase Ke Paas Aaya और यूँ कहो कि छल छलाती भागीरथी मेरे तन की गलियों का मल दूर करने को मचल उठी और घाट बाट उलांघती इधर को उमड़ पड़ी। कवि के यहाँ ही बैठे थे, किसी साहब ने कहा, कवि ने आपका कोई नाटक भी देखा है पृथ्वी जी? मैंने कहा, नहीं। कहने लगे, ये क्या बात है, इन्हें कहना चाहिए। दूसरे एक साहब बोले, आजकल कवि का मन स्थिर नहीं, कहीं नहीं जाते, पीछे कहीं गए थे, आधे में उठाए, जलसा भंग हुआ। नहीं, इन्हें ले चलने में आपत्ति होगी, नाटक छिन्न भिन्न होना हो जाए। कवि का ध्यान इन बातों की ओर आकर्षित हुआ। पूछने लगे, क्या बात है? जब बताया तो कहने लगे, मैं ज़रूर जाऊंगा, मैं अवश्य नाटक देखूंगा, आज नहीं शायद कल आऊं, आऊंगा सही, ज़रूर आऊंगा। बात हो गई, हम चले आए। दूसरे ही दिन नाटक के समय से कुछ देर पहले एक गोष्ठी में से मैं जब वापस theatre लौटा तो क्या देखता हूँ, अपने सब साथियों की भीड़ लगी है। बीच में चारपाई पर चादर बिछी है और Nirala जी बड़ी शांत मुद्रा में विराजमान हैं। मुझे देखते ही बोले, लो मैं आ गया, बहुत देर से आया बैठा हूँ, आपके साथ ही बड़े अच्छे हैं, इन्होंने मेरी बड़ी खातिर की। अब खेल कब शुरू होगा? हम theatre में बैठते हैं, तुम मेकअप करो। उस दिन हम आहुति खेल रहे थे। खेल शुरू होने के पाँच मिनट पहले Nirala जी और उनके साथी सब theatre हॉल में पहुंचा दिए गए। कुछ भाइयों ने संदेह प्रकट किया कि अब भी टाल जाओ, नहीं तो शो बिगड़ेगा। मैंने कहा, बने भले बिगड़े, मेरे लिए तो उनका आना ही आशीर्वाद स्वरूप है। घर आई गंगा को लौटा दूं, वो कैसे हो सकता है? अरे देखते नहीं हो, Kuan Pyase Ke Paas Aaya है। मैं कितना भाग्यशाली हूं, ये तो निहारो, ये तो समझो। ये कह के वे लोग अलग हो गए और मैं मेकअप में जुट गया। पहला अंक, दूसरा अंक, तीसरा अंक, पूरा खेल हो गया। कवि टस से मस न हुए। दो दो विश्राम भी हो गए। कवि उठे नहीं, हिले नहीं, जल तक नहीं पिया। पूछने पर कहला भेजा, मैं मजे में हूं, मेरी चिंता ना करो। नाटक समाप्ति पर रोज की तरह मैंने दो शब्द कहे। उपस्थित दर्शकजनों से आशीर्वाद मांगा, अपने लिए, अपने कलाकार साथियों के लिए, कि देखा कवि अपने स्थान पर से उठ रहे हैं। समझा बाहर जा रहे हैं कि कवि खड़े हो गए और अपनी गरजती हुई आवाज में बोले, मुझे कुछ कहना है। मैं स्टेज पर हाथ जोड़े खड़ा रहा। पर्दा जो बंद होने को जा रहा था रोक दिया गया कि कवि घूमे और दर्शक गणों को संबोधित करते हुए बोले, ये पुण्यभूमि, ये तपोभूमि प्रयाग, Allahabad किसके लिए मशहूर है?
वे अंग्रेजी में बोल रहे थे। उन दिनों यही देखा कि जब जब कवि उत्तेजित हुए अंग्रेजी में बोलते, क्यों ये समझ नहीं पाया। हो सकता है किसी समय उन्हें एहसास दिलाया गया हो कि इस देश में जो अंग्रेजी की महत्ता है वह दूसरी भाषा की नहीं है, और ये बात उनके मस्तिष्क में बैठ गई हो कि यहाँ का माना गया पढ़ा लिखा वर्ग अंग्रेजी को Hindi से अधिक समझता है, या कोई और वजह हो, कह नहीं सकता। हाँ, तो वो अंग्रेजी में बोल रहे थे। वो कह रहे थे, प्रयाग, Allahabad, ये ऋषि भूमि है, ये तपोभूमि, ये पुण्य भूमि पूज्य है, मान्य है त्रिवेणी के कारण। त्रिवेणी, गंगा, यमुना, सरस्वती का संगम। गंगा, यमुना, सरस्वती। गंगा, हाँ गंगा है, यमुना, हाँ यमुना भी है, हम देख पा सकते हैं गंगा भी यमुना भी, पर सरस्वती किसने देखा है सरस्वती को? कहाँ है सरस्वती, कहाँ है? कवि जोर से कह रहे थे, कहाँ है, कहाँ है। सन्नाटा। कुछ देर स्तब्ध रहे। साथ ही यूं जान पड़ा कि हॉल में बैठे सब लोगों ने अपनी सांसें रोक रखी हों। और फिर जो कवि घूमे तो वही कम सम बड़े बड़े नेत्र मोटर गाड़ी की हेडलाइट्स की भांति मुझ पर गड़ गए थे। और बाह को पूरा फैला मेरी ओर संकेत कर कवि कह रहे थे, वह है, वह है, वह है। साथ साथ आवाज उठती जा रही थी, वह है, वह है, वह है। मैं कांप उठा। दोनों हाथ आप से आप जुड़ गए। नतमस्तक हो मैंने प्रणाम किया। हॉल तालियों से गूंज उठा और वो आवाज, वो सिंह गर्जन आज भी मेरे कानों में गूंज रहा है। वो है, वो है। काव्य और साहित्य की गंगा यमुना के बीच नाट्य कला की सरस्वती का संगम हो, तब त्रिवेणी बनती है। वो उस दिन जाना। Kuan Pyase Ke Paas Aaya, प्यास बुझा गया कि अधिक भड़का गया, ये राम जाने। मैं तो इतना ही जानता हूं कि जब जब सरस्वती के प्रवाह में बहा जा रहा होता हूं तो कवि की गर्जना सुनाई पड़ती है, वह है, वह है, वह है। धन्यवाद। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। आप यहाँ इस podcast पर अपना रिव्यू लिख सकते हैं या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस है contact at crisp creatives dot com. अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कविता, कहानी या लेख के साथ। तब तक अलविदा।